Hello everyone, a very warm good morning to all of you. आप सभी का बहुत स्वागत है UGC classes by Exampur YouTube channel पर। बज चुके हैं सुबह के 10 और मैं लेकर के हाजिर हूँ UGC NTA NET PAPER-1 का एक बहुत ही शानदार सा सेशन। जो बच्चे पहली पहली बार ज्वाइन करें उन्हें मैं बता दूं, if you are seeing my face for the very first time, मेरा नाम संस्कृति है और मैं पेपर 1 की क्लासेस आपकी लेती हूँ, कई सारे यूनिट्स पढ़ाती हूँ, ठीक है। आ, खास तौर पर वैसे तो हम पढ़ते हैं रिसर्च एप्टीट्यूड और इसके साथ ही साथ जो लॉजिकल रीजनिंग वाला पार्ट है वो मैं खास तौर पे डील करती हूँ, बट अपार्ट फ्रॉम that तुम लोगों का जो मन हो जो रिक्वेस्ट कर दो वो मैं पढ़ा देती हूँ, ठीक है। तो इस बार का अगर आप पेपर देखेंगे आपसे काफी सारे क्वेश्चन पूछे गए सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल से रिलेटेड और इसके साथ ही साथ आ, आपके जो MILLENNIUM DEVELOPMENT GOALS हैं उससे रिलेटेड क्वेश्चंस भी, ठीक है। और अभी ये ऐसा फेज चल रहा है कि कई सारे इंडिसीज आ रहे हैं। इंडेक्स का जो फुल, इंडेक्स का जो प्लूरल फॉर्म होता है वो इंडिसीज होता है, इंडेक्सेस नहीं होता है, ठीक है। तो बहुत सारे इंडिसीज आ रहे हैं, इसलिए जरूरी है कि भैया हम इन सारी चीजों को प्रायर ही तैयार करके रखें, ठीक है। अच्छा, क्लास स्टार्ट करने से पहले आप सभी को जैसा कि पता है कि मैं क्या कर रही हूँ, वीकली करंट अफेयर्स पढ़ा रही हूँ, ठीक है ना, क्योंकि आपसे करंट अफेयर्स से रिलेटेड क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं, तो वीकली करंट अफेयर्स सुबह 10 बजे, ठीक है। तो कब करवाती हूँ ध्यान रखिएगा, हर शनिवार सुबह 10 बजे मैं पूरे हफ्ते के वीकली करंट अफेयर्स कवर करवा रही हूँ। ये जो क्लास है वो खास तौर पर किसके लिए डिजाइंड है, NET, RET, SET, assistant professor and other exams. मतलब कि खास तौर पर इस क्लास को मैंने एकेडमिक पर्सपेक्टिव से ज्यादा डिजाइन किया है। हालांकि ये क्लास जो है बाकी स्टूडेंट्स को भी क्या है इक्वली उनके लिए इंपॉर्टेंट है, बट हाँ एकेडमिक पर्सपेक्टिव का मतलब होता है थोड़ा इन डेप्थ डिस्कशन हम करेंगे, थोड़ा ज्यादा डिस्कशन, ज्यादा डेप्थ में जाकर के चीजों को क्या करेंगे, एक्सप्लोर करेंगे। तो that's why target हमारा ये है, ध्यान रखिएगा। लेकिन अदरवाइज जिन्हें डेप्थ में पढ़ना है, जिन्हें डेप्थ में चीजें जाननी है, they can also absolutely join this session because current affairs यार हर जगह आते हैं, ठीक है ना, चाहे वो यूपीएससी हो या कुछ और हो। तो you all can join this session whether आप इन एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, अदर एग्जाम इसलिए लिखवा दिया, ठीक है। बस शर्त यह है कि हम थोड़ा डेप्थ में एनालिसिस किया करेंगे। तो कल सुबह मेरे साथ 10 बजे जुड़ना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। चलिए, तो जैसा कि आप सभी को पता चल ही गया है, हम बात करेंगे किसकी, MILLENNIUM DEVELOPMENT GOALS की। किसकी बात करेंगे आज हम, MILLENNIUM DEVELOPMENT GOALS की बात करेंगे। इसी कड़ी में फिर धीरे-धीरे आगे और भी कई सारी चीजें, एक तो बहुत ही प्रेडिक्टेबल टॉपिक है कि मैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स के बारे में बात करूंगी, लेकिन पहले MILLENNIUM DEVELOPMENT GOALS, क्योंकि जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स है उनका आधार MILLENNIUM DEVELOPMENT GOALS रहा है, तो इसके बारे में हम बात करेंगे। आपको क्या पता है जरा आप क्या कर सकते हैं कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। चलिए, तो यूनाइटेड नेशंस इस जो MILLENNIUM DEVELOPMENT GOAL या जिन्हें हम कहते हैं। उनका पूरा नाम क्या है? United Nation Millennium Development Goals है, ठीक है ना। तो 2015 से लेकर के, कितने से लेकर के, 2000 से लेकर के और 2015 तक के लिए क्या किया गया था कि कुछ गोल्स बनाए गए थे, ठीक है। कितने गोल्स थे? आठ गोल्स थे। कितने लक्ष्य थे? आठ लक्ष्य थे, ठीक है, याद रखिएगा। तो दिसंबर, सॉरी सितंबर 2000 में इसे क्या किया गया, जो एक डेक्लेरेशन था, क्या नाम था इस डेक्लेरेशन का? यूनाइटेड नेशन मिलेनियम डिक्लेरेशन, याद रखिएगा, ठीक है। इसे मैं इंग्लिश में भी आई थिंक स्लाइड होनी चाहिए जहां तक, नहीं, अच्छा हिंदी में बस है, मैं लिख देती हूँ यहाँ पे United Nation Millennium, M I L L E N I U M, Millennium Declaration, ठीक है ना। इसे कब साइन किया गया? सितंबर 2000 में साइन किया गया। क्यों? क्योंकि कुछ गोल्स, कुछ ऑब्जेक्टिव बनाए गए थे कि दुनिया इन सारी समस्याओं को फेस कर रही है और अब इन सारी समस्याओं से डील करने का जो जिम्मा है वो पूरी दुनिया का एक बराबर से है, याद रखिएगा। जी हाँ, बिल्कुल बिल्कुल, कमेंट करते जाओ यार जल्दी जल्दी से कि मिलेनियम डेवलपमेंट गोल्स के बारे में और क्या क्या जानते हो, ठीक है। तो अभी जो स्लाइड में इंफॉर्मेशन लिखी है, फैक्चुअल चीजें वो पढ़ेंगे, इसके बाद थोड़ा सा बैकग्राउंड भी डिस्कस करेंगे कि ऐसा क्या हुआ कि मिलेनियम डेवलपमेंट गोल्स जो हुए हैं वो इमर्ज हुए। ये आठ गोल्स पूरी विश्व ने क्या किया, सितंबर 2000 में हस्ताक्षर के लिए किए मिलेनियम डिक्लेरेशन पर। चलिए, तो मिलेनियम डेवलपमेंट गोल्स क्या है? आठ लक्ष्य हैं सह सह सहस्त्राब्दी, ठीक है ना। मिलेनियम का मतलब क्या होता है? सहस्त्राब्दी, ठीक है। चलिए, तो आठ लक्ष्य जिन्हें संयुक्त राष्ट्र के सदस्य राज्यों ने वर्ष 2015 तक हासिल करने के लिए प्रयास करने पर सहमति व्यक्त की थी। इसे साइन किया गया था 2000 में और 15 साल का गोल था, ठीक है ना, 15 इयर्स का गोल था कि इतने सालों में हमें ये जो एट टारगेट्स हैं उन्हें अचीव करना है। ये जो एट टारगेट्स है वो किन किन चीजों से रिलेटेड है? देखो, गरीबी, भूख, बीमारी, निरक्षरता, पर्यावरणीय गिरावट और महिलाओं के खिलाफ भेदभाव, इन सारी चीजों से मुकाबला करने के लिए यहाँ पर एक प्रतिबद्धता जो है, एक ऑब्जेक्टिव, एक गोल को क्या किया गया, एक मतलब यहाँ पे एट गोल्स है, ठीक है, उनको डिसाइड किया गया और कहा गया अब हम सभी कोऑर्डिनेट करके क्या करेंगे, आगे बढ़ेंगे। चलिए, तो एमडीजी इस घोषणा के लिए दिए गए हैं, ठीक है। प्रत्येक एमडीजी के पास 2015 के लिए निर्धारित लक्ष्य हैं और 1990 के स्तर से प्रगति की निगरानी के लिए संकेतक है। यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट बात लिखी है बेटा, बहुत माइन्यूट चीजें हैं जो आपसे एग्जाम में पूछी जाएंगी। आपको लग रहा होगा कि अरे यार मैम ये क्यों पढ़ा रही है, मुझे तो बहुत ज्यादा आता है, ठीक है। तो जब ये लगने लगे कि मुझे तो बहुत ज्यादा आता है, किसी को भी, चाहे वो शिक्षक हो, चाहे वो विद्यार्थी हो, चाहे वो कोई भी हो, वहां पे जरा सा थम करके रुक करके ये देखो कि जब ये आने लगे ना, वो एक ऐसा फेज है कि जहां पे हम गलतियां सबसे ज्यादा करते हैं, ठीक है। चलिए, माना कि आपको ये सारी बातें पता है, एक बात यहाँ पे बहुत खास लिखी है कि जो MILLENNIUM DEVELOPMENT GOALS है, कुछ टारगेट होंगे कि इतने प्रतिशत ये गिरावट करनी है, हमें भुखमरी को इतना कम करना है, गरीबों को इतना कम करना है, महिलाओं के खिलाफ जो भेदभाव होता है उसको इतने प्रतिशत कम करना है। तो कुछ तो कहीं तो क्या है, प्लीज पीछे से आने वाली आवाज को इग्नोर कर दीजिएगा क्योंकि थोड़ा सा यहाँ पर सफोकेशन ज्यादा हो रहा है, जिसके कारण फिर अगर आवाज ज्यादा ध्यान में रखूंगी तो फिर क्या हो जाएगा, फिर आ, मैं बोल नहीं पाऊंगी, ठीक है ना, मैं बोल नहीं पाऊंगी। चलिए आगे देखिए, तो हम बात क्या कर रहे हैं, हम बात ये कर रहे हैं कि कुछ तो एक आधार होगा ना, किसी आधार पे तो कोई लक्ष्य जब बनाते हैं तो उसके साथ ही साथ हम अपनी करंट सिचुएशन भी तो क्या करते हैं, एनालाइज करते हैं। तो किस आधार पे बोला गया कि हमें ये टारगेट अचीव करने, कोई तो एक स्टार्टिंग पॉइंट होगा। तो देखिए 1990 के स्तर से चीजों को क्या करना है, उसके स्तर को अपना स्तर माना जाएगा कि ये लेवल है, और उस लेवल से फिर प्रगति या जो भी जिस तरीके से हम गोल अचीव कर रहे हैं, अचीव अचीवमेंट जो है उसको ट्रैक किया जाएगा। तो भला ही ये सारी चीजें 2000 में स्टार्ट हुई, MILLENNIUM DEVELOPMENT GOAL को जो टारगेट्स को अचीव करने की बात करी गई वो 2000 से करी गई कि 2000 से 2015 के बीच में हम इन आठ टारगेट्स को, इन आठ गोल्स को अचीव करेंगे। बट the thing is कि जो इंडिकेटर है जो बताएगा कि प्रगति किस हिसाब से हो रही है, ठीक है, कुछ तो कंपैरिजन होगा ना, कहीं तो कंपेयर करना पड़ेगा, तो वो आधार क्या होगा, 1990 के स्तर का आधार होगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, इसे भी याद रखिएगा, ठीक है। 2000 से 2015 का टाइम था, बट जो स्तर था प्रगति को नापने का वो 1990 का स्तर रहेगा, ठीक है ना। यूनाइटेड नेशन मिलेनियम डिक्लेरेशन के माध्यम से क्या हुआ था कि ये आठ गोल्स जो है वो यूनाइटेड नेशंस के सदस्यों ने आ, एक आपसी सहमति दिखाई कि हम कोऑर्डिनेट करेंगे। अच्छा, MILLENNIUM DEVELOPMENT GOALS इसी समय क्यों आए, इसके पहले क्यों नहीं आए, उसका कारण ये, आप थोड़ा सा अगर टाइमलाइन देखोगे और समझोगे तो 1970 और 80 का जो दशक रहा है वो एक ऐसा टाइम था कि जब देशों को, लोगों को पता चलने लगा कि हमने अपनी, अपनी आ, किसमें कहना चाहिए, ईगो में बोल लीजिए या फिर जो रेस होती है उसके चक्कर में प्रकृति को, बाकी चीजों को कितना खराब कर दिया है, ठीक है। अब धीरे धीरे अलग अलग, चाहे वो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल हो, चाहे वो रियो समिट हो, चाहे कुछ और हो, ठीक है, रामसर एग्रीमेंट हो, ठीक है, कुछ भी हो, धीरे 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 हमें पता चलने लगा कि जब देशों ने क्या किया कि समस्याओं से मैनेज कर, समस्याओं को डील करने के लिए, उसको एड्रेस करने के लिए अलग अलग कन्वेंशंस करी, ये पता चला कि स्थिति खराब है। एक कन्वेंशन करी उस चीज की स्थिति खराब है पता चली, दूसरी कन्वेंशन करी तब पता चला, तीसरी कन्वेंशन करी किसी और मुद्दे पे, तब धीरे धीरे ये पता चला कि पूरा विश्व जो है वो कुछ ऐसी समस्याएं हैं जो सबके लिए कॉमन है और ये पूरे विश्व के लिए बहुत ज्यादा तकलीफ देने वाली समस्याएं बन चुकी हैं, ठीक है ना। तो इसके कारण लास्ट में क्या हुआ कि इसी कारण मिलेनियम डेवलपमेंट डेवलपमेंट गोल में देखो ये आठ क्या है, ये आठ गोल्स है जिनकी बात एमडीजी करता है, ठीक है ना। देखिए सबसे पहला जो गोल है वो क्या है कि एक्सट्रीम पॉवर्टी और हंगर को समाप्त करना, ठीक है ना। तो जो गरीबी है और भुखमरी है बहुत ज्यादा, हद से ज्यादा, उसे समाप्त करना पहला गोल ये कहता है। दूसरा गोल कहता है अचीव यूनिवर्सल प्राइमरी एजुकेशन। तो प्राइमरी एजुकेशन जो है वो वैश्विक स्तर पर, यूनिवर्सल स्तर पर क्या हो, अचीव हो, मतलब हर कोई जो है, हर बच्चे तक प्राइमरी एजुकेशन कम से कम पहुंचे, ठीक है ना। उसके बाद promote gender equality and empower women, मतलब महिलाओं और पुरुषों के बीच में जो है वो लैंगिक समानता को बढ़ावा मिलना चाहिए और महिलाओं के सशक्तिकरण की बात करी गई मिलेनियम डेवलपमेंट गोल नंबर थ्री में। एमडीजी फोर कहता है चाइल्ड मोर्टेलिटी को कम करना। चाइल्ड चाइल्ड मोर्टेलिटी का मतलब है कि जब नवजात शिशु तुरंत तुरंत पैदा होते हैं तो बहुत सारी, चाहे वो हाइजीन की बात हो, चाहे वो हेल्थ केयर फैसिलिटी हो या और भी कई सारी समस्याओं के चलते क्या हो जाता है कि नवजात शिशु पैदा होते साथ या कुछ ही समय में, कुछ ही दिनों, कुछ ही हफ्तों में उनकी मृत्यु हो जाती है, तो उस मृत्यु दर को घटाना, ठीक है ना। मैटरनल हेल्थ मतलब जो मातृ आ, क्या है स्वास्थ्य, मातृ स्वास्थ्य का क्या मतलब है कि जो महिला प्रेग्नेंट है, ठीक है ना, मैटरनल का वही मतलब होता है कि जो महिला प्रेग्नेंट है तो ड्यूरिंग हर प्रेगनेंसी पीरियड, उसके बाद जब वो बेबी डिलीवर करती है उस समय और उसके बाद भी पोस्ट डिलीवरी भी उस महिला को प्रॉपर हेल्थ केयर मिले, प्रॉपर सारी फैसिलिटीज मिले, क्योंकि ये भी देखा गया है कि पुअर हाइजीन और पुअर हेल्थ केयर सर्विसेज और कई सारी समस्याओं के कारण महिलाओं की भी मृत्यु हो जाती है वाइल डिलीवरिंग दी चाइल्ड या फिर इसके इस फेज के इर्द गिर्द भी, ठीक है ना। तो इसे भी एड्रेस करना जरूरी था, तो यह भी एक गोल की तरह मिलेनियम डेवलपमेंट गोल में शामिल किया गया। अब आप समझ सकते हो कि ये समस्या शायद हमें आपको देखने में बहुत छोटी लगती हो, लेकिन इतनी बड़ी है ये समस्या, इतनी बड़ी तब भी थी, अभी भी बनी हुई है ये समस्या कि इसको विश्व स्तर के जो गोल्स का सेट है उसमें भी जगह दी गई है। नेक्स्ट था कॉम्बैटिंग एचआईवी या एड्स, मलेरिया एंड अदर डिजीजेस। तो कुछ ऐसे लाइफ लाइफ थ्रेटनिंग डिसीज जो होते हैं, ठीक है ना, जिन जिन बीमारियों से लोगों की मृत्यु हो जाती है और वो बहुत तेजी से लोगों के बीच में फैल रहे हैं, उसको कंटेन करना, उसे कम करना, ताकि लोगों के जीवन की सुरक्षा करी जा सके। सातवां गोल था एंश्योर एनवायरमेंटल सस्टेनेबिलिटी। अब देखो जो हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल की बात करेंगे बाद में, ठीक है, तो वो क्या है, वो वहां पे हम पूरा का पूरा जितने गोल पढ़ेंगे वो कहीं ना कहीं सस्टेनेबिलिटी से जुड़ा हुआ है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर एक एस्पेक्ट था कि एनवायरनमेंट में जो सस्टेनेबिलिटी है उसे हम बना करके रखें। आठवां गोल क्या था? Develop a goal partnership for development, ठीक है। तो मतलब ग्लोबल पार्टनरशिप हो, आ, सारे देश, अलग अलग जो स्टेक होल्डर्स हैं, एनजीओ हैं या कोई भी हैं, जनता भी है, वो सारे के सारे लोग साथ में मिलकर के क्या करें, ग्लोबल पार्टनरशिप बनाए ताकि पूरा विश्व डेवलप कर पाए, ठीक है। केवल एक देश, दो देश, चार देश ही क्यों विकसित हो, सबके सब विकसित हो। वही बात है ना कि सबका साथ सबका विकास, ठीक है, समथिंग लाइक that कि सारे लोग आकर के मिले और फिर प्रमोट करें जो एक कलेक्टिव डेवलपमेंट है विश्व का उसको। तो ये मेजर मेजर आठ क्या थे गोल्स थे जो कि 2000 से लेकर के 2015 के बीच में क्या करना था, इन्हें प्रमोट करना था और इसके साथ ही साथ इन्हें आ, आप कह सकते हैं कि प्रमोट करना था और इसके साथ ही साथ इन्हें अचीव करना था, किन्हें, यूनाइटेड नेशन के सारे सदस्यों को, ठीक है। ध्यान रखिएगा, आपसे डायरेक्ट पूछ सकता है कि एमडीजी 5 क्या कहता है, ठीक है ना, एमडीजी 7 क्या कहता है। ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं, आपको याद रखना चाहिए, याद रहना चाहिए सारी की सारी चीजें। अच्छा, किसी बच्चे को अगर बहुत अच्छा निमोनिक्स आता हो तो वो चैट सेक्शन में नहीं, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएगा कि इन आठ गोल्स को कैसे निमोनिक्स के आधार पे हम याद रख सकते हैं, ठीक है ना। चलिए मैं देखती हूँ कौन-कौन से लोग इस बात पर अपना कमेंट करते हैं। चलिए यहाँ पर भी देख लीजिए, कई बार क्या होता है कि चीजें हमें पिक्चर्स के माध्यम से क्या होती हैं, याद रहती हैं। तो एक बार फिर से रिवाइज करते हैं कि पहला गोल क्या था कि एक्सट्रीम पॉवर्टी और हंगर को समाप्त करना, यूनिवर्सल प्राइमरी एजुकेशन को प्राप्त करना, जेंडर इक्वालिटी और women empowerment, child mortality rate को घटाना, मैटरनल हेल्थ को बेहतर करना, एचआईवी, मलेरिया जैसे अदर डिजीजेस से फाइट करना, एनवायरमेंटल सस्टेनेबिलिटी को बढ़ावा देना और ग्लोबल पार्टनरशिप विकास के लिए, ठीक है ना। चलिए अब ये जो पोस्टर है वो मेरा मनगढ़ंत नहीं है, ये ऑफिशियल वेबसाइट यूनाइटेड नेशन की ऑफिशियल वेबसाइट से लिया गया है, ठीक है। देख लीजिए आराम से, कोई इंग्लिश और हिंदी का इतना ज्यादा दिक्कत नहीं है, ठीक है। थोड़ी थोड़ी अंग्रेजी और थोड़ी हिंदी दोनों जानिए, तभी आप हायर एजुकेशन में, एकेडमिक्स में बढ़िया तरीके से परफॉर्म कर पाएंगे। चलिए अब ये तो बात हो गई मोटा मोटी, मोटा मोटी का मतलब होता है कि मेजर मेजर जितनी बातें हमें हमारे एग्जाम से संबंधित एग्जाम में जितने लेवल पर इस, इस टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं उस स्तर की सारी बातें हमने कर ली। अब कुछ एमसीक्यू लगाते हैं जिसके माध्यम से कुछ और फैक्ट्स भी हम पढ़ेंगे, ठीक है। चलिए, तो जैसा कि मैं हमेशा कहती हूँ कि मेरे एमसीक्यू का लेवल एनटीए नेट के लेवल से नीचे नहीं जाएगा, ठीक है। आपको अच्छा लगता है बहुत अच्छी बात है, आपको अच्छा नहीं लगता है तब भी अच्छी बात है।
ठीक है, लेवल कम नहीं होगा, चाहे जैसा रहे, ठीक। चल सेशन को यार एक बार शानदार जोरदार तरीके से लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, मतलब इतना बढ़िया बढ़िया सेशन लेकर के आओ तुम लोगों के लिए, और इसके बाद भी पढ़ना नहीं है। आजकल ये बड़ा ट्रेंड चल रहा है कि टीचर ही मेहनत करे, है ना, टीचर ही सब कर दे, और फिर स्टूडेंट शिकायत करते हैं कि मैम हमारा एग्जाम नहीं क्वालिफाई हुआ, सर हमारे इस एग्जाम में मार्क्स कम आ गए। अब भाई अगर आप मेहनत नहीं करोगे तो कैसे काम चलेगा। अच्छा जी, ये प्रश्न पूछ रहा है कि मिलेनियम डेवलपमेंट गोल वन जो कि किसकी बात करता है, एक्सट्रीम पॉवर्टी एंड हंगर को इरेडिकेट की बात करता है, उसके इरेडिकेशन की बात करता है, उसने संयुक्त राष्ट्र वर्तमान में वैश्विक गरीबी दर के रूप में क्या परिभाषित किया है। मतलब एक देखो, गरीबी का भी कुछ तो स्केल होगा ना, मैं कैसे कह सकती हूँ कि मैं गरीब हूँ आप अमीर हो, कुछ तो आधार होगा, जमीन जायदाद का आधार होगा, सैलरी का आधार होगा, माताजी पिताजी क्या करते हैं उसका आधार होगा, कुछ तो आधार होगा, उसके बिना मैं कैसे कह सकती हूँ कि कौन अमीर है कौन गरीब है, ठीक है। तो यूनाइटेड नेशन ने क्या किया कि गरीबी दर को मापने के लिए कहा कि एक व्यक्ति अगर प्रतिदिन इन चार में से, ठीक है, बताइए कितने रुपए कमाता है तो वो क्या है, गरीबी दर के रूप में आएगा। अगर उतने रुपए से कम कमाता है तो वो बहुत ज्यादा भयंकर अत्यधिक गरीबी का शिकार है, ठीक है। एक दर बताई कि इतने रुपए से कम अगर एक व्यक्ति प्रतिदिन कमाता है तो वो बहुत ज्यादा भयंकर गरीबी का शिकार है, और इतने रुपए से अगर ज्यादा कमाता है तो ठीक है। बताएं, एक डॉलर प्रतिदिन, 0.5 डॉलर एक दिन में, zero point two five, one point two five dollar एक दिन में, या फिर टू डॉलर एक दिन में, बताइए। चलिए, क्यों चकरा गया ना दिमाग, ऐसे ही एनटीए क्वेश्चन पूछेगा और दिमाग चकराएगा, फिर तुम भी ऐसे ऐसे करना जैसे ये प्यारी सी बच्ची कर रही है। चलिए, इस प्रश्न का क्या सही जवाब है, one point two one point two five dollar प्रतिदिन। तो जो भी व्यक्ति 1.25 डॉलर से 25 नहीं पढ़ते हैं उसे, ठीक है ना, चलो तो 1.25 डॉलर से कम अगर कोई व्यक्ति विश्व में कहीं भी, ठीक है, विश्व में कहीं भी अगर कोई व्यक्ति 1.25 डॉलर से कम कमा रहा है प्रतिदिन, तो दैट मीन्स कि वो एक्सट्रीम पॉवर्टी को फेस कर रहा है, बहुत ज्यादा गरीबी को फेस कर रहा है। और इसके साथ ही साथ क्या है कि इसी को गरीबी दर के रूप में क्या किया गया है, परिभाषित किया गया है यूनाइटेड नेशन के हिसाब से। और इसी के हिसाब से गरीबी किस देश में कितने गरीब हैं, नहीं हैं, कितनी गरीबी है, कितनी गरीबी नहीं है, इन सारी चीजों का पता लगाया जाता है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से कौन एक मिलेनियम डेवलपमेंट गोल नहीं है। यहाँ पे आपके पास चार ऑप्शन है, हमने अभी आठ के आठ एमडीजी पढ़े हैं। आपको बताना है कि इन चार में से कोई एक ऐसा है एक स्टेटमेंट या एक गोल ऐसा है जो एमडीजी के तहत अपने आप में एक गोल नहीं है, ठीक है। ऑप्शन है आपके मातृ स्वास्थ्य में सुधार, सुरक्षित पेयजल, स्वच्छता और स्वच्छता तक सार्वभौमिक पहुंच प्राप्त करना, पर्यावरणीय स्थिरता सुनिश्चित करें और सार्वभौमिक प्राथमिक शिक्षा हासिल करें या हासिल करना, ठीक है। बताइए, बताइए। चलिए, इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन नंबर टू, ठीक है। इस प्रश्न का सही जवाब है जो आपका सेफ ड्रिंकिंग वाटर और सैनिटाइजेशन है, सैनिटेशन है, ये सारी चीजें MILLENNIUM DEVELOPMENT GOAL के अंतर्गत एक गोल की तरह ऐड नहीं हुई। बाकी जो तीन चीजें हैं वो MILLENNIUM DEVELOPMENT GOAL के गोल्स, आठ गोल्स में से एक है। चलिए अगला प्रश्न आप सभी से पूछ रहा है। देखो यहाँ पे एक फोटो लगा रखी है मैंने, ठीक है। अभी आपको थोड़ी देर पहले भी इस फोटो के दर्शन हुए होंगे। अगर आप सभी गप्पे लगाने, बातें करने से आपको फुर्सत मिल गई होगी तो आपने इस फोटो को देख लिया होगा और आपसे यह प्रश्न बनेगा। वरना तो भाई मैं हमेशा कहती हूँ आपका जीवन है, आपका करियर है, आपका एग्जाम है, मर्जी तुम्हारी है, ठीक है। तो मैं जो अच्छा लगता है तुम वैसा कर सकते हो, ठीक। चलिए प्रश्न क्या पूछ रहा है कि संयुक्त राष्ट्र का ये ग्राफिक किस MILLENNIUM DEVELOPMENT GOAL का प्रतिनिधित्व करता है, ठीक है। तो यूनाइटेड नेशन ने जो ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन दिया था एमडीजी के, है ना, हमने आठ के आठ देखे थे। तो ये जो एक क्या है ग्राफिक है वो क्या बताता है, कौन से एमडीजी को रिप्रेजेंट कर रहा है ये ग्राफिक, ठीक है ना, कौन से एमडीजी के बारे में ये जो पिक्चर है वो बता रही है। बढ़ती जनसंख्या के लिए आवश्यकताओं को पूरा करें, विकास के लिए वैश्विक साझेदारी विकसित करें, पारंपरिक परिवारों का समर्थन करें या फिर समुदायों और शहरों में सार्वजनिक सुरक्षा बढ़ाएं। बताइए, बताएं जल्दी से। सेशन कैसा लग रहा है? उम्मीद करती हूँ आपको सेशन अच्छा लग रहा है, शानदार लग रहा है। आप सभी ने MILLENNIUM DEVELOPMENT GOAL पढ़ा होगा, लेकिन इस तरीके से मतलब ऐसे एंजॉय करते करते शायद ना पढ़ा हो, और चलो अगर पढ़ा भी है तो रिवीजन हो गया, ठीक है। चलिए नोट्स बनाते जाइएगा। इस प्रश्न का सही जवाब है, इस प्रश्न का सही जवाब है विकास के लिए वैश्विक साझेदारी विकसित करना, जो कि क्या है, एमडीजी नंबर एट है, ठीक है ना। एमडीजी नंबर एट क्या है, ग्लोबल पार्टनरशिप फॉर डेवलपमेंट की जो बात है वो एमडीजी एट में करी गई है और ये उसका ग्राफिक है, ठीक है ना। ये उसका क्या है, ये उसका एक कार्टूनिस्टिक रिप्रेजेंटेशन है। चलिए अगला प्रश्न देखें। संयुक्त राष्ट्र के अनुसार कौन सा एमडीजी हासिल किया गया है, ठीक है। तो संयुक्त राष्ट्र ने बोला कि एक ऐसा क्या है, आ, आप कह सकते हो MILLENNIUM DEVELOPMENT GOAL है जिसे हमने काइंड ऑफ काफी हद तक अचीव कर लिया है, ठीक है। मातृ दर में तीन चौथाई की कमी, मातृ मृत्यु दर में तीन चौथाई की कमी, रोके और मतलब एचआईवी के प्रसार को क्या करना, उसको रोकना और ये सारी चीजें, पांच साल से कम उम्र के बच्चों के मृत्यु दर को दो तिहाई कम करना या फिर अत्यधिक गरीबी में रहने वाले लोगों की संख्या आधी करना। कौन सा MILLENNIUM DEVELOPMENT GOAL है जिसे यूनाइटेड नेशन क्लेम करता है कि हमने काफी हद तक इसे अचीव कर लिया है, ठीक है ना। ऐसे प्रश्न पूछे जाएंगे आपसे एग्जाम में, याद रखिएगा, ध्यान रखिएगा, ऐसे प्रश्न पूछे जाएंगे। इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन नंबर 4, अत्यधिक गरीबी में रहने वाले लोगों की संख्या आधी करना, ठीक है ना। मजा आया क्वेश्चन लगा के और पढ़ के कि नहीं? मजा आया, लगा कि नेट जेआरएफ की प्रिपरेशन कर रहे हैं कि नहीं? चलिए अगला प्रश्न, एमडीजी 3 जो है क्या है? MILLENNIUM DEVELOPMENT GOAL 3 जो है वो लैंगिक समानता को बढ़ावा देना है, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा लक्ष्य या संकेतक नहीं है, ठीक है। तो क्या है, देखो आपको बताऊं मैं कि MILLENNIUM DEVELOPMENT GOALS 8 है, ठीक है। उन अलग-अलग 8 के 8 गोल्स के भी कुछ इंडिकेटर्स हैं, ठीक है, कि इस गोल को अचीव करने के लिए हमें कौन-कौन से कंटूर्स को टच करना होगा, तब हम मानेंगे कि ये गोल अचीव हुआ है, ये गोल अटेन हुआ है या नहीं हुआ है, ठीक है। चलिए, तो एमडीजी 3 में लैंगिक समानता को बढ़ावा देने की बात करी गई है, उसमें कई सारे इंडिकेटर्स हैं, इनमें से भी 3 इंडिकेटर्स हैं लेकिन एक नहीं, तो आपको बताना कौन सा एक इंडिकेटर नहीं है, बताइए। महिला राजनीतिक प्रतिनिधियों की संख्या में वृद्धि, लिंग आधारित हिंसा समाप्त करें, प्राथमिक और माध्यमिक शिक्षा में लैंगिक असमानता को दूर करना, दिहाड़ी रोजगार में महिलाओं की हिस्सेदारी को बढ़ाना। बताइए भाई, दिवाली आएगी जाएगी, आपकी असली दिवाली तब है जब आपका करियर सेटल हो जाए। आपकी असली दिवाली तब है जब आप करियर का जो ये फेज है ना, ये जो करियर का फेज है, ठीक है, उसमें कुछ कर लो और फिर अपने पैसे से मिठाइयाँ खरीदिए, अपने पैसे से कुछ थोड़ा बहुत घर के लिए शॉपिंग करिए, तब वो असली दिवाली उस चीज की खुशी है। माता पिता को कभी ये सब चीजें चाहिए नहीं होती हैं, कभी वो मटेरियलिस्टिक चीजों में नहीं होते, लेकिन आप सोचो कि कितनी खुशी की बात होगी कि आप उल्टा क्या कर रहे हैं, खुद अर्न करके और दिवाली पे फिर कुछ चीजें कर रहे हैं अपने माता पिता के लिए, अपने घर के लिए। इससे बड़ी खुशी, इससे बड़ी रिस्पेक्ट, इससे बड़ी अच्छी चीज आप अभी अपने माता पिता के लिए और कुछ बेहतर नहीं कर सकते कि आप खुद सेटल हो जाए, सीरियस हो जाए, बढ़िया से पढ़िए। आपकी लाइफ का अचीवमेंट ही आपके पेरेंट्स की सबसे बड़ी दीपावली है। आप जब चीजें अचीव कर लेंगे उस दिन पेरेंट्स की दीपावली है, है ना, और आपकी तो है ही, ठीक है। तो चीजों को थोड़ा सा ध्यान में रखते हुए देखो, काम सबके घर में है, ठीक, ऐसा नहीं है कि, अ, यहाँ पे मैडम जी सर जी लोग पढ़ाते रहते हैं तो हम लोग बड़े खलियर इंसान हैं, ठीक है। काम हम लोगों के घर में भी होता है, सबके घर में बराबर से है, यहाँ पे सबकी अपनी अपनी स्थितियां हैं, समस्याएं, लेकिन इसके लिए हम अपने जो मेजर गोल है उसे कॉम्प्रोमाइज कर देना ये ठीक नहीं है। मैं ये नहीं कहती एंजॉय मत करो, मैं ये कह रही हूँ कि हर चीज की थोड़ी सी लिमिटेशन, बाउंडेशन, ठीक है ना, आउट ऑफ कंट्रोल करके नहीं, ठीक है। चलिए इस क्वेश्चन का सही जवाब है बच्चे लिंग आधारित हिंसा को समाप्त करें, ये इंडिकेटर नहीं है, ठीक है। आप अगर देखो कि जो, अ, MILLENNIUM DEVELOPMENT GOAL 3 है वो बात करते हैं जेंडर इक्वालिटी की and with that women empowerment की, ठीक है, लेकिन वो वायलेंस को एंड करने की बात नहीं करता, वो वायलेंस से डील करने की बात करता ही नहीं है, ठीक है। इसलिए इस क्वेश्चन का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 2, ठीक है। चल अच्छा जी, उम्मीद करती हूँ, आशा करती हूँ आप सभी को इस सेशन बहुत ज्यादा अच्छा लगा होगा, ठीक है ना। आप सभी को इस सेशन बहुत ज्यादा शानदार लगा होगा और आपको एक थोड़ा सा सेंस मिला होगा, एक रियलाइजेशन हुआ होगा कि क्या है, अ, किस लेवल के क्वेश्चन आते हैं, किस तरीके से चीजों को डील किया जाता है, किस तरीके से पढ़ा जाता है, और कुछ इंसाइट्स आपको जरूर मिले होंगे, कुछ ना कुछ नए फैक्ट्स जरूर इस क्लास से, अ, आपको, अ, मिले होंगे। तो इसी तरीके से शानदार तैयारी करवाने के लिए आपकी UGC NTA NET PAPER-1 के Exampur लेकर के आए आप सभी के लिए स्पेशली डिजाइंड पेपर 1 के लिए स्पेशली डिजाइंड VARDAAN BATCH, ठीक है ना। इस बैच के माध्यम से आपको पेपर 1 की 10 की 10 यूनिट्स की तैयारी एक्सपर्ट फैकल्टीज के द्वारा करवाई जाएगी, जिसमें कि हम बायलिंगुअल पढ़ाते हैं, बायलिंगुअल पीडीएफ देते हैं, यूनिट कैप्सूल्स होते हैं, जूम्ड आउट सेशन जैसे ढेर सारे और भी फीचर्स इंक्लूडेड हैं। आपको ये सारी चीजें कहाँ मिलेंगी? Exampur के ऑफिशियल ऐप पर मिलेंगी। तो Exampur के ऑफिशियल ऐप को डाउनलोड करना मत भूलो, क्योंकि आपको VARDAAN BATCH तो यहाँ मिलेगा ही, लेकिन इसके साथ ही साथ free job exam admit card alerts मिलेगा, फ्री पीडीएफ मिलेगी, unlimited quiz practice, PYQs with solution, daily, weekly, monthly, yearly MCQ, all India scholarship test जैसे भी ढेर सारे फीचर्स से पैक्ड है आपका अपना Exampur का ऑफिशियल ऐप। तो प्ले स्टोर पर जाइए, जैसे हम बाकी सारे ऐप्स को डाउनलोड करते हैं बिल्कुल वैसे ही Exampur के ऑफिशियल ऐप को भी डाउनलोड कर लीजिए, ठीक है, क्योंकि ये जो ऐप है वो आपको देगा one stop solution. VARDAAN BATCH को जरूर ज्वाइन करें सारे बच्चे। बाकी इंफॉर्मेशन आप सभी के सामने स्क्रीन पर फ्लैश हो रही है, ठीक है। तो आप क्या कर सकते हैं, अगर आपको VARDAAN BATCH ज्वाइन करना है, कोई भी कंफ्यूजन है तो स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर क्या करिए, कॉल कर लीजिए। हमारी टेली टीम आपकी मदद करने के लिए, आपकी सहायता करने के लिए हमेशा अवेलेबल होती है, ठीक है। लेकिन यार अगर इस सेशन से रिलेटेड, पढ़ाई लिखाई से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है तो टेली टीम को कॉल मत करना, प्लीज कॉन्टैक्ट मी, ठीक है। उन बेचारों से, उन बेचारों को परेशान मत करिए, उनका काम आपकी टेक्निकल और बाकी समस्याओं को रिजॉल्व करना है। एकेडमिक प्रश्नों के लिए मैं यहाँ पे खड़ी हुई हूँ, ठीक है। चले मुलाकात करते हैं कल दोबारा से current affair, weekly current affair की क्लास में। सारे बच्चे ज्वाइन करिएगा, मजेदार तरीके से पढ़ेंगे, अभी के लिए दीजिए मुझे विदा। अगर आपने अभी तक इस, इस सेशन को लाइक नहीं किया, शेयर नहीं किया, देखो मैंने आज की क्लास में ज्यादा नहीं बोला क्योंकि अब I am done with saying. अगर आपको अच्छा लगता है तो आप लाइक कर सकते हैं, it is all up to you. नहीं लगता है तो फिर क्या ही कहा जा सकता है, ठीक है। तो अगर आपको क्लास अच्छी लगी है तो do like and share this session. अगर आपने अभी तक UGC classes by Exampur YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे भी सब्सक्राइब कर दो। और यार याद रखना, एक रुपया भी नहीं लग रहा है, Exampur ऑफिशियल ऐप आपके लिए वन स्टॉप सोल्यूशन है, इसे आपको डाउनलोड जरूर करें। VARDAAN BATCH को जल्दी जल्दी से ज्वाइन करें, देश की सेवा करते रहिए, मानवता की सेवा करते रहिए। कमेंट सेक्शन में जो मैंने क्वेश्चन पूछा था निमोनिक्स वाला, वो जरूर लिखिएगा। This is Sanskriti Jain signing off, take care.